Hello friends, मैं आज हॉट्स और एनरिचमेंट के क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगी। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन है हॉट्स का। How many times the digit seven occurs if we write all the numbers from one to two hundred. तो पूछा गया है कि डिजिट सेवन कितना बार अकर होता है अगर हम लोग number one to two hundred तक लिखें। तो अगर हम लिखना चाहें, लिखना स्टार्ट करें तो पहले सेवन, फिर देखिए seventeen, twenty seven, thirty seven, forty seven, fifty seven, sixty seven, फिर सेवेंटी आता है, seventy one, seventy two, seventy three, seventy four, seventy five, seventy six, seventy seven, seventy eight, seventy nine, फिर उसके बाद eighty seven, ninety seven, hundred seven, hundred seventeen, hundred twenty seven, hundred thirty seven, hundred forty seven, hundred fifty seven, hundred sixty seven, फिर हंड्रेड सेवेंटी। तो हंड्रेड सेवेंटी में फिर hundred seventy one, hundred seventy two, hundred seventy three, hundred seventy four, hundred seventy five, hundred seventy six, hundred seventy seven, hundred seventy eight और हंड्रेड सेवेंटी नाइन, फिर वन एटी सेवन और वन नाइन्टी सेवन। तो सेवन से वन नाइन्टी सेवन तक हम ये सारे नंबर्स लिखने से सेवन एक बार अकर होता है। तो इसको अगर हम लोग काउंट करें तो टोटल ये थर्टी एट टाइम्स अकर होता है। तो ये इसका आंसर है। तो आंसर है थर्टी एट टाइम्स। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, write all the two digit numbers which when added to twenty seven get reversed. तो टू डिजिट नंबर यानी कि हम लोग टेन ऑनवर्ड्स कंसिडर करेंगे, टेन टू नाइन्टी नाइन तक कंसिडर करेंगे। तो ऐसे ट्रायल एरर में करने से हम लोग को एक नंबर मिलेगा फोर्टीन। तो ट्वेंटी सेवन प्लस फोर्टीन करने से फोर्टी वन होता है। फोर्टीन और फोर्टी वन में डिजिट्स रिवर्स्ड हैं। तो फोर्टीन के बाद हम लोग ऐसे ये जो दो डिजिट्स हैं वन और फोर, इसमें हम लोग प्लस वन अगर करेंगे तो हमें one plus one two, four plus one five मिलता है। Twenty seven plus twenty five करने से हमें फिफ्टी टू मिलता है। ट्वेंटी फाइव और फिफ्टी टू में डिजिट्स रिवर्स्ड है। फिर इसमें अभी हम लोग ट्वेंटी फाइव में प्लस वन करेंगे बोथ the digits में तो हमें थर्टी सिक्स मिलेगा। Twenty seven plus thirty six करने से सिक्सटी थ्री आता है। तो थर्टी सिक्स और सिक्सटी थ्री में डिजिट्स रिवर्स्ड हैं। अभी थर्टी सिक्स में भी हम लोग प्लस वन करेंगे बोथ the digits में तो ये फोर्टी सेवन आता है। Twenty seven plus forty seven करने से सेवेंटी फोर आता है। फोर्टी सेवन और सेवेंटी फोर में डिजिट्स रिवर्स्ड हैं। अभी फोर्टी सेवन में हम लोग ये दोनों डिजिट्स में प्लस वन करेंगे तो ये फिफ्टी एट आता है। तो twenty seven plus fifty eight करने से एटी फाइव होता है। इसमें और इसमें ये दो नंबर में डिजिट्स रिवर्स्ड है। अभी प्लस वन प्लस वन करने से हमारा सिक्सटी नाइन आता है। तो twenty seven plus sixty nine करने से नाइन्टी सिक्स आता है। सिक्सटी नाइन और नाइन्टी सिक्स में डिजिट्स रिवर्स्ड है। अभी इसमें प्लस वन करने से हमें कुछ टू डिजिट नंबर नहीं मिलेगा, तो हम लोग बस यहाँ तक ही करेंगे, आगे फर्दर हम लोग नहीं करेंगे। तो ये तीन केसेस में ट्वेंटी सेवन के साथ, ये सिक्स केसेस में ट्वेंटी सेवन के साथ ये सारे नंबर्स ऐड होने से डिजिट्स रिवर्स्ड हो जाते हैं। तो हम लोग पहले फोर्टीन को लेंगे, फिर एवरी केस में प्लस वन ऐड करेंगे। पहले फोर्टीन के साथ plus one plus one both the digits में ऐड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव, फिर प्लस वन इस केस में ऐड करेंगे, जो भी नेक्स्ट नंबर आएगा उसमें भी plus one both the digits में करेंगे और ऐसे हम लोग मूव करेंगे। तो ये हमारा आंसर सारे हैं और ये सारे पॉसिबल केसेस हैं। अभी एनरिचमेंट के क्वेश्चंस करेंगे। ये फर्स्ट क्वेश्चन है, get hundred using four nines and some of the symbols like plus minus into और डिवीज़न। यानी कि हम लोग को चार नाइन यूज़ करके और ये सारे सिंबल्स यूज़ करके हमें हंड्रेड निकालना है आंसर। तो हम लोग इसको इस टाइप से कर सकते हैं, जैसे पहले नाइन्टी नाइन को लेंगे और उसमें वन लाने के लिए नाइन बाई नाइन या नाइन डिवाइडेड बाई नाइन करेंगे तो ये नाइन्टी नाइन प्लस वन होगा हंड्रेड। सिमिलरली यहाँ पे ninety nine plus one hundred. तो ऐसे हम लोग करेंगे। ये थोड़ा ट्रायल और एरर से किया जाता है इस टाइप ऑफ क्वेश्चंस। तो ये क्वेश्चन को ऐसे हम लोग सॉल्व करेंगे। अभी क्वेश्चन नंबर टू है, a number is three times the sum of its digits, find the number. तो इसको भी हमें ट्रायल और एरर से निकालना है। तो ये हॉट्स और एनरिचमेंट क्वेश्चंस बहुत रेयरली एग्जाम में सेट किए जाते हैं, तो इसको अभी करेंगे। तो इस टाइप ऑफ क्वेश्चन को ट्रायल और एरर से हम लोग सॉल्व करेंगे। तो ऐसे ट्रायल और एरर से करने से हम एक नंबर ट्वेंटी सेवन हमें मिलता है। तो ट्वेंटी सेवन को अगर हम लोग सम ऑफ डिजिट्स इसके करेंगे तो तो ट्वेंटी सेवन के सम ऑफ डिजिट्स अगर करेंगे तो two plus seven equal to nine, nine होता है। तो अभी देखिए नाइन, अभी ये three times sum of digits यानी थ्री टाइम्स नाइन अगर हम लोग करेंगे, ऐसे करती हूँ थ्री इंटू नाइन, तो हमारा आंसर आएगा ट्वेंटी सेवन। तो ट्वेंटी सेवन हमारा नंबर है। इसके डिजिट्स ऐड करने से हमें नाइन मिलता है और three times sum of digits करने से हमें ट्वेंटी सेवन मिलता है। तो ये हमारा चैप्टर वन ख़त्म होता है। मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में इंटीजर्स का चैप्टर स्टार्ट करूँगी। तो ये थोड़ा कंफ्यूजिंग टॉपिक है, लेकिन मैं बहुत इजीली आप लोगों को बहुत सिंपलेस्ट वे में सॉल्व करके इसको दिखाऊंगी। मैं पहले थोड़ा सोच रही थी second chapters factors and multiple start करूँगी, लेकिन फिर बाद में मैं डिसाइड की कि नहीं, इंटीजर्स का चैप्टर स्टार्ट करती हूँ स्टार्ट करूँगी, क्योंकि इसमें काफ़ी बच्चों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होती है। तो नेक्स्ट वीडियो में इंटीजर्स के बेसिक से मैं स्टार्ट करूँगी। Thank you.